Hello friends, welcome to the channel solution. आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Cold Infusion के बारे में। Cold Infusion जो कि one of the extraction method है, तो किस तरीके से Cold Infusion method से किसी भी crude drug में फाइटो कॉन्स्टिट्यूएंट्स को एक्सट्रैक्ट किया जाता है, मीन्स सेपरेट किया जाता है। तो आइए जानते हैं Cold Infusion के बारे में।
तो हमने यहाँ पे Infusion प्रोसेस को समझने के लिए इसको प्रैक्टिकली डेमोन्स्ट्रेट किया हुआ है। तो सबसे पहले आते हैं Cold Infusion क्या होता है। तो Cold Infusion जैसा कि नाम है, इसमें कहीं भी किसी भी स्टेप में हीट अप्लाई नहीं किया जाता है, हीट यूज़ नहीं किया जाता है, तो इसी कारण से इसको हम Cold Infusion बोलते हैं। तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं हमने जो crude drug लिया है वो है क्यूमिन। क्यूमिन को हिंदी में जीरा बोलते हैं और दूसरा हमने बीकर लिया हुआ है। मीन्स यहाँ पे हम जीरा मीन्स क्यूमिन का Cold Infusion से Extraction करेंगे, मीन्स Cold Infusion प्रिपेयर करेंगे। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम इस बीकर में हम सफिशिएंट क्वांटिटी में वाटर को ट्रांसफ़र करेंगे, मीन्स स्पेसिफाइड क्वांटिटी जो भी है वाटर को ट्रांसफ़र करने के बाद हम वन टीस्पून या जो भी स्पेसिफाइड क्वांटिटी है उस उतने क्वांटिटी के crude drug को ट्रांसफ़र किया जाता है। तो हमने यहाँ पे वन टीस्पून जीरा मीन्स क्यूमिन को ट्रांसफ़र किए वाटर में, और वाटर में ट्रांसफ़र करने के बाद उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद उसको स्पेसिफाइड टाइम तक, मीन्स जो भी टाइम तक उसको रखना है स्पेसिफाई किया गया है उतने टाइम तक उसको रख दिया जाता है, जैसे कि फ्यू मिनट से लेके फ्यू आवर तक। तो हमने यहाँ पे इसको ओवरनाइट रखा हुआ है और ओवरनाइट रखने के बाद मीन्स Extraction के बाद उसको हम फिल्टर करते हैं। फिल्टर करने पे जो ऊपर में आप देख रहे हैं जो रेसिड्यू रह गया है छन्नी पे, वो कहलाता है मार्क, और जो लिक्विड जो नीचे कलेक्ट हो रहा है बीकर में जो फिल्ट्रेट है वही क्या कहलाता है, Infusion कहलाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जीरा मीन्स क्यूमिन का Infusion रेडी है और इस क्यूमिन के Infusion को यूज़ किया जाता है डिफरेंट डाइजेस्टिव सिस्टम के प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए, जैसे कि एपेटाइट को बढ़ाता है मीन्स भूख को बढ़ाता है और डाइजेशन में हेल्प करता है। तो ये हो गया Cold Infusion. तो क्यूमिन को वाटर में ओवरनाइट रखने से उस क्यूमिन में जो भी वाटर सोल्यूबल केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट थे, मीन्स ऐसे केमिकल्स जो कि वाटर में सोल्यूबलाइज होते हैं, तो वो वाटर जो है उस क्यूमिन के अंदर पेनिट्रेट करता है, सेल्स के अंदर पेनिट्रेट होता है और उसके बाद उसके अंदर जो वाटर सोल्यूबल कॉन्स्टिट्यूएंट है उसको सोल्यूबलाइज करता है और उसको बाहर निकालता है। तो आप ये जो लिक्विड देख रहे हैं ये Cold Infusion है। तो ये हो गया Cold Infusion के बारे में। Thank you very much for watching this video.